बसकार की सांसातियों हम बात करने वाले हैं आज प्रोपेक सूपर के बारे में आप अभी राधतान में वर्तमान के समय में मौंग के फचलों पर अभी छिड़का हो रहा है तो आपको एक दोई के बारे में बताने जा रहे हैं आपको बताएंगे आप इन इस परे करके अंदर भी है इसका रिजल्ड बहुत अच्छा मिलता है जो भी मौंग में लट वगेर होती है वे सारी अगले चार गंटों पर दोरान इससे खतम हो जाती है साती मौंग के फूल बढ़ाने के लिए कौन सी दवा सबसे अच्छी है तो फैंटेक्स इसके लिए रिजल्ड का कापी अच्छा रह सकता है आप 500 लिटर पानी में गोल बढाकर पेक्ती हेक्टर चिड़काओ करें यानि एक लिटर प्रोपेक्स उपर साती ये पाव फैंटेक्स दोई आप सवा छे बिगा में एक हेक्टर करसी वा के दोबारा बताया गया है एक हेक्टर में यूज कर सकत प्रोपेक्स उपर ये हर किशी दुकान पर मिल जाती है जहां पर खाद भीज का बंडार मिलता है फैंटेक्स भी वाई पर मिल जाती है और इसका रिजल कापी अच्छा रहता है आपको इसका असर तीन से चार दिनों के भितर मिल जाएगा और मूंग के फूल इससे कापी ह रिजल्ड जरूर निकाल ले वे अगर ज़्यादा लट है तो अगर 4 गंटे के तोरान प्रोपेक सूपर का रिजल्ड कापी अच्छा बताया जा रहा है ये कापी सस्ती भी है प्रोपेक सूपर अभी वरत्मान समय की बात करें तो आसाने से खाथ बीज बंडार में किसी भी दुकान में मिल जाती है। करसी वाक से संप्रक किया तो उन्होंने बताया आप अपने मौंग के शिडगाव के लिए प्रोपिक सूपर यूज करें काफी अच्छी दुवई बताई साथी फेंटक्स मौंग के फाल बढ़ाने के लिए और फूल बढ़ाने के लिए काफी अच्छा है आपको रिजल्ड बनाकर जानकरी साजा कर रहे हैं 500 लिटर पानी में गौल बनाकर परती हेक्टर छिड़काओ करें और एक हेक्टर में सवाच्छे विगा में ये दुवई आती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें चैनल पर नहीं सस्क्राइब जरूर के लिए ताकि अब ये रिजन वेफ दिन होगा तो आपके साथ वीडियो बनाकर साजा कर सकते हैं धेने बाद